इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि अगर फ्लेक्सी कैप के अंदर हमें investment करना है तो क्या हमें अच्छे ऑप्शंस मिलते हैं और क्या इनके परफॉर्मेंस रही है। तो अभी प्रेजेंटली अगर बात करते हैं तो around 38 flexi cap funds हैं अवेलेबल मार्केट में, लेकिन अभी से 10 साल अगर हम पहले चले जाते हैं तो अराउंड 14 टू 15 ही फ्लेक्सी कैप funds अवेलेबल थे। मतलब आज से 10 साल पहले 13 से 15 ही फ्लेक्सी कैप फंड थे जो अभी भी हैं फ्लेक्सी कैप फंड। ये एक बड़ी बात है। तो जब हम फ्लेक्सी कैप फंड तो देखते हैं तो हमें इन 38 39 funds को नहीं देखना चाहिए, हमें उन 13 funds को देखना चाहिए जो 10 साल से है मार्केट के अंदर अवेलेबल। अब इन जो ये 13 से 15 फंड है, इनमें से 9 mutual funds ऐसे हैं जिन्होंने 15 परसेंट प्लस का रिटर्न दिया है एनुअलाइज्ड पिछले 10 सालों में एक्स I R terms में। 10 साल की बात करते हो तो X I R C A G R almost थोड़ा सा ही अंतर रहता है। तो 15 परसेंट मतलब 15 भी फंड आप मानते हो तो उसमें से 9 फंड ने 15 परसेंट से ऊपर रिटर्न दिया है। टॉप 10 की अगर बात करते हो तो उसमें से 9 मैंने बताया 15 परसेंट से ऊपर रिटर्न दिया है। जो 10वें नंबर पे आता है हमारे पास वो एसबीआई का फ्लेक्सी कैप फंड आ जाता है, जिसका 14 पॉइंट समथिंग का रिटर्न हमारे पास निकल के आ जाता है। देन इसके बाद हमारे पास फ्रैंकलिन का फ्लेक्सी कैप फंड, एचडीएफसी का फ्लेक्सी कैप फंड, कोटक का flexi cap fund and DSP का flexi cap fund and ABSL का फ्लेक्सी कैप फंड। ये सारे funds लगभग 5 funds आ जाते हैं जिनका रिटर्न 15 परसेंट प्लस तो है लेकिन 16 परसेंट से कम है। तो 15 पॉइंट समथिंग का रिटर्न इन सारे ही पांचों funds का रहा है। जैसे फ्रैंकलिन का 15.89 हो जाता है, एचडीएफसी का 15.7 हो जाता है, कोटक का 15.35 हो जाता है, डीएसपी का 15.44 हो जाता है, एबीएसएल का 15.43 हो जाता है। ये funds हो जाते हैं। अब बचे हमारे पास तीन mutual funds जिन्होंने काफी अच्छा परफॉर्मेंस लास्ट टेन इयर्स में इन्होंने दिखाई है, जिसमें से हमारे पास आ जाता है तीसरे नंबर पे दो फंड, मतलब दो एक ही जगह रख लेते हैं, जेएम का flexi cap fund and Parag Parikh का फ्लेक्सी कैप फंड। तो जेएम का फ्लेक्सी कैप जो फंड है इसका रिटर्न है 18.5 परसेंट का, और जो Parag Parikh flexi cap fund है इसका रिटर्न है 18.44 परसेंट का। ऑलमोस्ट दोनों का सेम रिटर्न है लास्ट टेन इयर्स में। फिर हमारे पास आ जाता है क्वांट का फ्लेक्सी कैप फंड, जो कि 21 परसेंट प्लस के रिटर्न्स इसके लास्ट टेन इयर्स के फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में दिख जाते हैं। अभी से दो साल तीन साल पहले, दो साल नहीं तीन साल मतलब 2022 से पहले 2021 के टाइम में आप देखते तो वहां भी आपको Parag Parikh flexi cap fund जरूर टॉप पे दिखता, लेकिन वहां पे जेएम, क्वांट इन सब का नाम नहीं था। अगर हम क्वांट की पर्टिकुलरली बात करते हैं तो 2022 से पहले क्वांट फ्लेक्सी कैप एग्जिस्ट ही नहीं करता था। 2022 से पहले क्वांट कंजम्पशन फंड था जिसको चेंज करके 2022 में क्वांट फ्लेक्सी कैप फंड कर दिया गया। और 2019 से पहले तो क्वांट एएमसी भी स्कॉट्स थी। तो फिर भी 10 साल में अगर एवरेज रिटर्न देखें तो स्कॉट्स की स्कीम थी, फिर वो क्वांट कंजम्पशन फंड में चेंज हुई, फिर क्वांट फ्लेक्सी कैप फंड में चेंज हुई। लेकिन इतने सालों का अगर इकट्ठा हम रिटर्न देखते हैं, हो सकता है पहले के टाइम में रिटर्न बहुत खराब थे इसके, लेकिन पिछले तीन पाँच साल में अच्छे हुए हैं, तो कुल मिलाकर एवरेज 10 साल का रिटर्न फिर भी 21 परसेंट का दिख जाता है। लेकिन पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड एक ऐसा फ्लेक्सी कैप फंड है जो अभी भी हमें टॉप थ्री में तो दिख ही जाता है। इसके अलावा अभी से दो साल पहले देखते तो वहां भी टॉप थ्री में हमें दिखता था, और अभी से पांच साल पहले देखते थे तो भी टॉप थ्री में दिखता था। अभी से तीन साल पहले देखते तो UTI flexi cap fund top three performing flexi cap fund में दिखता था 2021 के टाइम में, लेकिन अभी UTI flexi cap fund worst, one of the नहीं, पूरा का पूरा ही वर्स्ट परफॉर्मिंग फंड बन चुका है। अभी देखो, इसको देखकर हमें क्या समझ में आता है? इसको देखकर ये समझ में आता है कि अगर आप फ्लेक्सी कैप फंड के अंदर लॉन्ग टर्म तक investment करते हो तो आपका जो रिटर्न हो की एक्सपेक्टेशन होना चाहिए मेजोरिटी, वो 15 परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। इक्का दुक्का एक्सेप्शन निकल के आ जाएगा जो 18-20 परसेंट का रिटर्न दे देगा, जो कि ज्यादा वॉलेटाइल होगा फंड। जो भी फ्लेक्सी कैप में ज्यादा रिटर्न देगा वो ज्यादा वॉलेटाइल होगा, क्योंकि छूट है इनके पास मिड स्मॉल में इन्वेस्ट करने की, वो करेगा, ज्यादा रिटर्न बना देगा, वॉलेटाइल होगा। लेकिन जो जैसे फ्लेक्सी कैप funds काम करते हैं वैसे फंड काम करेंगे, जो कि ज्यादातर करते हैं। देख लो आप खुद ही कि प्रेजेंटली पंद्रह, तेरह से पंद्रह फंड में से तीन फंड निकल के आते हैं जिनका रिटर्न 18 परसेंट या इससे ऊपर है, सिर्फ तीन फंड। तो ये एक्सेप्शन के ऊपर डिपेंड होकर आप अपनी investment नहीं कर सकते। अगर फ्लेक्सी कैप फंड के अंदर investment है तो आपका बेंचमार्क अगर 15 से ऊपर दे रहा है आपका फंड रिटर्न तो वह बहुत ज्यादा है। अब अभी के टाइम पीरियड में आपको ये सुन के काफी अजीब लगा, क्योंकि अभी तो सारे ही फ्लेक्सी कैप फंड आसमान में पहुंचे हुए हैं, लेकिन लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम में आपके जो रिटर्न्स है फंड के, फ्लेक्सी कैप, सारे फ्लेक्सी कैप फंड के मेजोरिटी में इक्का दुक्का छोड़ के वो 15 परसेंट के आसपास ही आ जाएंगे। और यही सच्चाई है, इसी को आपको समझ के रहना है। Investment की बात आती है तो definitely JM flexi cap fund को लेकर मैंने कमेंट पढ़ा कि पिछले तीन महीने से रिटर्न ही नहीं दे रहा, चार महीने से रिटर्न ही नहीं दे रहा। मुझे समझ में नहीं आता आप लोग तीन चार महीने के रिटर्न के लिए इन्वेस्ट करते हो या लंबे समय के रिटर्न के लिए इन्वेस्ट करते हो। जेएम फ्लेक्सी कैप फंड का इसके कैरेक्टरिस्टिक ही यही है कि वो इसी तरीके का बिहेव ही करेगा, क्योंकि ये एक्सपोजर काफी ज्यादा देता है mid cap and small cap में। तो हो सकता है छह महीने तक रिटर्न नहीं बनेगा, लेकिन अगले दो महीने में, तीन महीने में इतना रिटर्न बनेगा कि बाकी सारे फ्लेक्सी कैप को पीछे कर देगा।
वॉलेटाइल इन नेचर फंड का मतलब ही यही होता है और वॉलेटिलिटी का यही मतलब होता है। और इसीलिए मैं कहता हूं कि आपको बिना सोचे समझे किसी भी फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। आप उसको उस फंड के नेचर को समझ के इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। अगर आपको स्टेबल फंड चाहिए तो आपको एच डी एफ सी वगैरह जैसे फंड की तरफ जाना चाहिए, एस बी आई जैसे फंड की तरफ जाना चाहिए कि कम रिटर्न बने लेकिन धीरे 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 करके चलता रहे। लगभग फ्लेक्सी कैप फंड ऐसे ही करते हैं। अगर आप कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करने वाले फंड के अंदर जाओगे तो आपको वॉलेटिलिटी झेलनी ही पड़ेगी। तो प्रेजेंट सिनेरियो में अगर हम देखते हैं तो तीन ये फंड हमें फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में दिखते हैं जो कि काफी बढ़िया परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं। लेकिन वही चीज है, इसमें से एक पराग पारिख ही है जिसके अंदर आपको वॉलेटिलिटी कम मिलेगी, नहीं तो क्वांट के अंदर भी आपको वॉलेटिलिटी ज्यादा मिलेगी एंड जीएम के अंदर भी वॉलेटिलिटी ज्यादा मिलेगी। अगर जीएम और क्वांट को हटा देते हैं तो फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में फिर हमारे पास वही funds आ जाते हैं। पहला तो पराग पारिख फ्लेक्सी कैप, सेकंड हमारे पास आ जाता है मोतीलाल ओसवाल का फ्लेक्सी कैप फंड। लेकिन अगेन ये फंड भी आपको ध्यान में रखना है कि वॉलेटाइल होगा, इसको भी आपको साइड करके ही चलना चाहिए। पराग पारिख के बाद आप आ जाओ, सीधा नीचे आ जाओ, आप कोटक फ्लेक्सी कैप या H D F C flexi cap, S B I flexi cap, D S P, इन सब के पास आपको आना पड़ेगा सीधा। यहाँ पे आपको स्टेबिलिटी मिलेगी लेकिन रिटर्न्स भी वही बहुत कम मिलेंगे। हो सकता है आने वाले टाइम में पंद्रह परसेंट के भी बिलो चले जाए, क्योंकि ये लार्ज कैप से नहीं हटते हैं। जो लार्ज कैप से हटता है जैसे मोतीलाल हो गया, अब हो सकता है हर टाइम पीरियड में अलग-अलग मार्केट कैप वाइज एलोकेशन होते हैं, लेकिन ये लोग एक्सपोजर देते हैं। क्वांट हो गया, जेएम हो गया, मोतीलाल हो गया, ये लोग एक्सपोजर देते हैं मिड कैप को भी, स्मॉल कैप को भी, और इसी कारण इनके रिटर्न्स थोड़े से बेहतर हो पाते हैं। पराग पारिख अगेन एक एक्सपोजर एक्सेप्शन है कि वो लार्ज कैप में रह के भी रिटर्न निकाल पाता है। तो ये चीजें हैं, अगर फ्लेक्सी कैप के अंदर इन्वेस्टमेंट जा रही है आपकी तो ये सब चीजें आपको ध्यान में रखनी होगी, इस तरीके से आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा। स्टेबिलिटी और वॉलेटिलिटी के बीच में आपको चुनना पड़ेगा। और यही रीजन होता है कि मैं कहता हूं कि 10 साल के लिए डालना है तो फ्लेक्सी कैप में डालने की क्या जरूरत है, क्योंकि वो स्टेबिलिटी देंगे लेकिन रिटर्न्स वही देंगे चौदह परसेंट पंद्रह परसेंट। लेकिन हाँ, अगर चार पाँच तीन साल के लिए डालना है तो कम वॉलेटाइल फंड में डाल सकते हैं। आप अपनी राय इसके बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर देना।